नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन अड्डा चैनल में आपका स्वागत है। आज है चार मार्च 2020। चार मार्च 2020 से छत्तीसगढ़ डेली करंट अफेयर से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं, सारे क्वेश्चन के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा, तो आप वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। आज का pdf वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमारे Telegram channel से भी जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको सारे pdf एक साथ मिल जाएगा। Telegram channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप हमारे Telegram channel से भी जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, लाइक गया भाड़ में, सब्सक्राइब गया तेल लेने, आप डायरेक्टली वीडियो देखिए। chhattisgarh daily current affair session का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसके निर्देशन से कोविड नाइन्टीन के रोकथाम में प्रदेश भर में एक हज़ार रेड क्रॉस वॉलंटियर अपनी सेवाएं दे रही है? इसका सही आंसर ऑप्शन फोर, राज्यपाल अनुसुईया उइके। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। राज्यपाल सुश्री अनुसुईया उइके के निर्देशन में कोविड नाइन्टीन के संक्रमण के रोकथाम में प्रदेश भर में एक हज़ार रेड क्रॉस वॉलंटियर अपनी सेवाएं दे रही है, जिनके माध्यम से अब तक अठारह हजार जरूरतमंदों को राहत पहुंचाई गई है। यह कार्य इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के चेयरमैन श्री सोनमणि वोरा के मार्गदर्शन तथा और जिले के कलेक्टर के मॉनिटरिंग में किया जा रहा है। राज्यपाल ने सभी वॉलंटियर उनके स्वैच्छिक कार्य सेवा के लिए बधाई एवं शुभकामनाएं दी है। राज्यपाल ने कहा है कि हम एकजुट होकर इस विपदा का सामना करेंगे। chhattisgarh daily current affair session का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर स्मृति चिकित्सालय के माइक्रोलॉजी विभाग में नोवल कोरोना वायरस टेस्टिंग हेतु अधिकृत किया जाएगा, वे प्रदेश के किस जिले में है? इसका सही आंसर ऑप्शन फर्स्ट है, रायपुर जिला। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने आज केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हर्षवर्धन को पत्र लिख लिखकर छत्तीसगढ़ में नोवल कोरोना वायरस टेस्टिंग केंद्रों की संख्या में वृद्धि का आग्रह किया है। श्री भूपेश बघेल ने पत्र लिखा है कि राजधानी रायपुर रायपुर के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर स्मृति चिकित्सालय रायपुर के माइक्रोलॉजी विभाग में नोवल कोरोना वायरस टेस्टिंग हेतु अधिकृत अधिकृत किया जाना चाहिए। यहाँ कोरोना वायरस की जांच के लिए सुविधा उपलब्ध है। मुख्यमंत्री ने पत्र में लिखा है कि भारत सरकार द्वारा नोवल कोरोना वायरस के संक्रमण को राष्ट्रीय आपदा घोषित किया है तथा छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा इसे संपूर्ण छत्तीसगढ़ में संक्रामक रोग घोषित किया गया है। राज्य में कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन के महामारी से बचाव हेतु सामुदायिक स्तर पर सक्रिय निगरानी कर रही है। मरीज की त्वरित पहचान एवं उपचार किया जा रहा है। अब तो यह रायपुर जिले से संबंधित है, तो आप रायपुर के बारे में जानिए। रायपुर को कलचुरी राजवंश के लाहौरी शाखा के राजा रामचंद्र देव द्वारा 1409 में बसाया गया है। इसका नाम अपने पुत्र ब्रह्मदेव राय के नाम पर रखा गया है। रायपुर जिले का गठन 2 नवंबर अठारह सौ इकसठ में किया गया है। रायपुर का जिला मुख्यालय रायपुर है। रायपुर खारून नदी के किनारे बसा है। छत्तीसगढ़ की राजधानी अटल नगर नवा रायपुर रायपुर जिले में स्थित है। अठारह सौ में जब छत्तीसगढ़ को संभाग बनाया तो उसका संभाग का मुख्यालय रायपुर को बनाया गया। अठारह सौ उन्नीस सौ सड़सठ में छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन और प्रथम नगर निगम रायपुर को बनाया गया। औद्योगिक क्षेत्र उरला प्रदेश का प्रथम औद्योगिक विकास केंद्र है, जहां पर ड्राई पोर्ट भी स्थित है। सिलतरा प्रदेश का सबसे बड़ा औद्योगिक विकास केंद्र है। यहाँ cycle complex agro export zone स्थित है। भनपुरी में अपेरल पार्क, रावाभाट में मेटल पार्क स्थित है। Tilda rice mill complex Pali park स्थित है। छत्तीसगढ़ की सर्वाधिक राइस मिलें रायपुर जिले में स्थित है, परंतु छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक राइस मिलों का संकेंद्रण धमतरी जिले में है। अटल नगर, नवा रायपुर, कुठेर भाठा, राखीर गांव में gems and jewellery park special economic zone SEZ स्थित है। यहाँ पर IT park, triple IT स्थित है। जंगल सफारी मड़वा मड़वा ग्राम में है। रायपुर के प्रसदा परसदा में शहीद वीर नारायण सिंह अंतर्राष्ट्रीय cricket stadium Nagarjuna construction Hyderabad द्वारा निर्मित। रायपुर में प्रमुख संस्थान है जैसे national institute of technology Raipur में स्थित है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय आयुष स्वास्थ्य एवं चिकित्सा विश्वविद्यालय रायपुर में स्थित है। ऑल इंडिया मेडिकल संस्थान एम्स रायपुर में स्थित है। भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम रायपुर में स्थित है। मैट्स विश्वविद्यालय गुलूर आरंग में स्थित है। आरंग को छत्तीसगढ़ में मंदिरों का शहर कहा जाता है। पुरखैती मुक्त अंग राज्य सरकार द्वारा प्राचीन संस्कृति को सहेजे एवं दर्शाने का प्रयास किया जा रहा है। चंदखुरी में कौशल्या माता का मंदिर है, जो भारत का एकमात्र कौशल्या माता का मंदिर है। हाटकेश्वर हाटकेश्वर मंदिर रायपुर के खारून नदी तट पर स्थित है। Chhattisgarh daily current affair session का हमारा तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन महामारी के समय प्रवासी मजदूर एवं अन्य कामगार को आवश्यक राशन पहुंचाने के लिए जिले द्वारा किस जिले द्वारा डोर टू डोर सर्वेक्षण कराया जा रहा है? इसका सही आंसर ऑप्शन चार राजनांदगांव। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। कलेक्टर एवं जिला दंडाधिकारी श्री जयप्रकाश मौर्य के निर्देशानुसार जिला प्रशासन की टीम द्वारा राजनांदगांव नगर निगम के क्षेत्र सभी वा इक्यावन वार्ड में डोर टू डोर सर्वेक्षण का कार्य करा किया गया है। इस सर्वेक्षण में ऐसे परिवारों एवं व्यक्तियों की सूची बनाई गई है जो मूलतः राजनांदगांव के निवासी नहीं हैं, अर्थात प्रवासी मजदूर एवं अन्य कामगार है। टीम द्वारा 1690 व्यक्तियों की पहचान किया गया है। चिन्हांकित व्यक्तियों को अगले एक या दो दिन में जिला प्रशासन की टीम द्वारा घर पहुंचाकर पंद्रह दिनों का सूखा राशन पहुंचाया जाएगा। प्रदान किए जाने वाले सूखा राहत के पैकेट में पंद्रह पाँच सदस्यों के लिए पंद्रह से बीस दिनों का सूखा राशन शामिल रहेगा। विभिन्न समाज सेवा को द्वारा बनाए गए सूखा राहत पैकेट में दाल, आटा, चावल, सूखा चना, सोयाबीन तेल, चाय पत्ती इत्यादि सामग्री है। सूखा राशन पैकेट अलग अलग समाज सेवा संगठनों द्वारा तैयार किया गया है, जिसमें सामानों की प्रकृति में थोड़ा अंतर हो सकता है। प्रत्येक सूखा राशन पैकेट में जरूरी वस्तुएँ रखी गई है। चिन्हांकित व्यक्तियों को सूखा राशन किट प्रदान करने के कारण कार्यालय कलेक्टर राहत शाखा द्वारा निःशुल्क भोजन की सुविधा आगामी आदेश तक नहीं की जाएगी। अब दोस्तों यह क्वेश्चन राजनांदगांव जिला से संबंधित है, तो आप राजनांदगांव के बारे में जानिए। राजनांदगांव जिला का गठन 1973 में किया गया है। राजनांदगांव जिला को दुर्ग जिला का विभाजन करके बनाया गया था, जिसका जिला मुख्यालय राजनांदगांव है। राजनांदगांव शिवनाथ नदी के किनारे बसा है। शिवनाथ नदी प्रदेश में सबसे लंबी बहने वाली नदी है, जिसकी लंबाई 290 किलोमीटर है। राजनांदगांव जिले में मुख्य खनिज जैसे लौह अयस्क का बोरिया टिब्बू खदान से खनन किया जाता है। साथ ही साथ यूरेनियम भंडारी टोला के खदान से प्राप्त किया जाता है। राजनांदगांव में फ्लो, फ्लो, फ्लोराइड खनिज भी पाया जाता है, जो चांदी डोंगरी खदान से प्राप्त किया जाता है। राजनांदगांव के खैरझिटी में प्लास्टिक पार्क, टेडेसेरा में फूड पार्क, इंदावानी में फूड प्रोसेसिंग पार्क है। 27 नवंबर ये अठारह सौ अट्ठासी है दोस्तों, जिसमें राजनांदगांव से नागपुर के मध्य प्रदेश का प्रथम ब्रॉडगेज रेलवे प्रारंभ किया गया है। छत्तीसगढ़ में सन 1880 में राजनांदगांव से रायपुर नागपुर के मध्य प्रदेश में प्रथम मीटर गेज रेलवे परिवहन के लिए नींव रखी गई थी, जो अठारह में प्रारंभ हुआ, जिसे बाद में अठारह में ब्रॉड गेज में बदल दिया गया। इस तरह प्रदेश में प्रथम ब्रॉड गेज रेलवे परिवहन सेवा 27 नवंबर अठारह राजनांदगांव से नागपुर के मध्य चलाया गया था। यह रेलवे नागपुर छत्तीसगढ़ रेलवे मंडल के अंतर्गत था। अठारह सौ बयानवे में बंगाल नागपुर कॉटन मिल की स्थापना राजनांदगांव में की गई थी। प्रदेश का प्रथम किसान मॉल की स्थापना राजनांदगांव में किया गया है। इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में किया गया है। यह एशिया का एकमात्र संगीत विश्वविद्यालय तथा प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय है। इस विद्यालय की स्थापना राजा वीरेंद्र बहादुर सिंह द्वारा किया गया था तथा नामकरण अपनी संगीत प्रेमी पुत्री इंदिरा के नाम पर रखा गया है। डोंगरगढ़ का प्राचीन नाम कामावती पुरी है। यहाँ पर माँ बमलेश्वरी माता की मंदिर है, जिसका निर्माण राजा वीरसेन द्वारा किया गया था। राजनांदगांव में प्रज्ञागिरी की पहाड़ी है, जो मैका श्रेणी का हिस्सा है। राजनांदगांव में चितवा डोंगरी नवपाषाणीन नवपाषाणकालीन स्थल एवं गुफा है। छत्तीसगढ़ डेली करंट अफेयर सेशन का हमारा चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में प्रदेश के किस जिले में के सभी पेट्रोल पंपों में बी एस सिक्स पेट्रोलियम उत्पादों का बिक्री शुरू हो चुकी है? इसका सही answer option four Raipur. Question का स्पष्टीकरण देखते हैं। आज से सभी पंपों में मिलेगा बी एस सिक्स वाहनों का पेट्रोल डीजल। राजधानी के पेट्रोल पंपों में बी एस सिक्स पेट्रोलियम उत्पादों की बिक्री शुरू हो चुकी है। बी एस सिक्स गाड़ियों की लॉन्चिंग के बाद लंबे समय से बी एस सिक्स पेट्रोलियम उत्पादों का इंतजार किया जा रहा था। इस ईंधन में सल्फर एवं लेड का उत्सर्जन बहुत कम होता है। बी एस फोर ईंधन में जहां सल्फर की मात्रा पचास पी पी एम होती है, वहीं बी एस सिक्स में सल्फर की मात्रा पाँच गुना कम हो जाती है। पेट्रोलियम पदार्थों की यह उच्च क्वालिटी है, इसमें प्रदूषण की, की मात्रा काफ़ी कम होगी। सभी पेट्रोल पंपों में आपूर्ति के बाद किसी भी पंप में बी एस फोर पेट्रोल नहीं बेचा जाना है। दोस्तों, हमारा आज के chhattisgarh daily current affairs session का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को एक बार और ध्यान से देखिए ताकि आपका छत्तीसगढ़ डेली करंट अफेयर से संबंधित किसी भी कंपटीशन एग्जाम में आपको एक भी क्वेश्चन ना छूटे। धन्यवाद।